देव भूमी से है प्यार तो ये वीडियो आंग तक जरूर नहीं अगर आप सिहर न गए तो कहना ये जो चीजें आज उत्राखंड में हो रही हैं चाहे इसको बंदराम करने की साजिश हो या एक्शली हमें पैसे कमाने की भूग ये तमाम चीजें हो रही हैं उत्राखंड मे एक वर्ष हो चुका है अंकिता बंदरी के प्रकरन को कहांकि अब तक भी उसको नियाए नहीं मिला और बात हुई थी वननतारा रिसॉर्ट एक रिसॉर्ट जिसमें ये सब ग्रित्य रचा गया खेला गया तमाम चीजें हुई उसके साक्ष बहुत कुछ हुए बहुत कुछ हम सीखें नहीं है दो दिन पूर्व का एक वीडियो जो आप सब लोग देख रहे होंगे अब अपने स्क्रीन पर ये वीडियो आप चौकिए गामत ये वीडियो भी लक्षमण जूला थाना अंतरगत ही है और यहां पर यह भी एक रिसॉट का है नीरज रिसॉट अब एक नःम आया री नीरज नीरज हो वननतारा हो एबीसी हो सीवीजी हो ये सभी लोग एक हीमन मानसिटा रख रहे हैं इन्हें कोई मतलब नहीं है उत्राकंड किया नाम है क्या देव भूमी क्या नाम है कुछ न पड़े यहां पर 23 तारे की रात को छापा पड़ा और 35 लोग तो कसीनों खेल रहे थे तमाम चीज़ें हो रही थी और पांच महिलाएं भी गिरफ्थार थी आप समझेगा बागी क्या कुछ हो रहा था वहां और यह हो रहा था हमारे आख के नीचे उसी जगर या उसी के आसपास उसी थाने थाने के अंतरगत है तो यानि बहुत बड़ी सीमा नहीं ही भूगपुर के आसपास का ये कहीं का यह वीडियो है justify कितने रिसॉर्ट पल रहे हैं फूल रहे फनर रहे हैं ये आम आदमी को पता ही नहीं हम बस घर में बेच कर ऐसे कुछ वीडि दिल की वहा करें 11 Star 12 अब छोड़ी गई राद बर उनका पता नहीं कि लावाقت से कुस कैस्ट परामद वा और सवी यह सीज है नहीं है वहाँ क्या चल रहा है कुछ पता नहीं यह नीर इस री यह सीज होगा, नहीं होगा, क्या होगा, कुछ पता देगा, वन अंतारा में क्या कुछ हुआ, हम सब लोगों ने देखा, ऐसे कितने वन अंतारा हैं, उत्राखंड में, जो धूमिल कर रहे हैं या कि, बड़ी, उस ताइम तो बड़ी उन्होंने छापे मारी कि, यहां छापा मारा, वहां छापा, मारा, वहां छापा, फिर हुआ क्या, धाक के तीन पात, मैं यह समझने की कोशिश कर रहा हूँ, इसमें लालच किसका है, हमारे जठ्टियों का भी जरूर है, जो यह रिशिकेश में, अगर यह लोग बसे हैं, चाहिए बहार के भी हैं, अगर यह वहां ऐसे मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है पता नहीं कितनी अंकिताएं गई हैं कितनी मैं सल्ट की एक वीडियो देखता है सल्ट में कुछ बच्चियां गाया है हमारे उत्राखंड में पिछले सालों में कितना कुछ हुआ है कितनी घटनाएं हैं कितने केस दर्ज हैं त अब तैयार नहीं है या अगर तैयार नहीं हो रही है कि वाकई उत्राखंड से बड़ा नंबर उबाद हीं हो रहा है आप अभी गूगल में सर्च कर लो इंडिया आप कुछ चाह सुर्थ उत्राखंड टॉप लिस्ट में दिखेगा नंबर वन पे था पिछली बार लिए म राखंज बनाया गया पर यटन के नाम पर क्या ये सब चलेगा क्योंकि इनी की एर्द के हमारे गाओं है वहाँ पर छोटे बच्चे हैं उनकी मानसिक्ता पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो तमाम चीजें जब वो देखेंगे सुनेंगे कहेंगे किसी से उस तो बाते होंगी इसके बारे में जब पैसा ही सब कुछ हो गया है इन लोगों के लिए आप देखेंगे ये वीडियो किस तरह से बनाएगी क्या कुछ हुआ आप सब लोगों के सामने है ये वो पांस महिलाएं क्या कर रही थी वो लोग दिल्ली से रिशी केश उस रिसॉर्ट में क्या कर रह है ऐसे कितने रिसॉर्ट है जो इसी तरह के काम कर रहे है और इनको ना तो बंक किया जारे में सरे लिए उसके लिए आप कई लोगों ने उसको पॉलिटिकल एंगल से देखना शुरू किया है नहीं शर्म करिया प्लीज यह पॉलिटिकल एंगल बिल्कुल नहीं हो सकता कि कोई महिला अपने बाल दे दे किसी अन्य बच्ची के लिए और उसको आप पॉलिटिकल बोले नहीं यह दर्द भी तो ह होगा आप पॉलिटिकल आप पॉलिटिक्स कीजिए ना आप आप दीजिए अपने बाल कटवाईए कहीं पर उत्राकंड की दिशा और दसा ठीट नहीं हैं जिम्मेदार हम लोग भी बराबर हैं आप और हम जातो हम आवाज उधाना नहीं जान रहे हैं जा तो आम यक्ति य और निकालता है और मतलब कुछ और होता है यह चीज़ें भी हो रही है और जब तक यह होता रहेगा अफसोस उत्राकंड में कि इसी तरह से चीज़ां होते हैं तमाम यहां परिस्पा सेंटर में क्या कुछ हो रहा हर दिन एक खबर महीं होती है हम तो डालते भी नहीं है ऐस सेंटे इसको समझेगा यह चीज़ें हो क्या रही है यह उत्राकंड जा किस दिशा में रहा है क्या हम और आप घर क्योंकि आपके बच्चे हमारे बच्चे कल यह बाहर निकलेंगे इसी बजार में इनी इनी मार्केट प्लेस में रिशीकेश, हरिजवार, देहरादून, श्री नगर, रुदर्प्या, बागिश्वर, चंपावत, अल्मोडा इनी बजारों में हमारे बच्चे भी कल गूमेंगे उन पर प्रभाव नहीं पड़ेगा या जब तक हमारे घर पर कुछ नहीं होता हम चुप रहेंगे या यही अगर समझा है तो यही स्थीक है वह या बहुत बुरे हाल हैं अभी भी समझ लें हम सब लोगों को समलना होगा और इस तरह की जो चीज़ें हो रही है इस पर यकीनन कारवाई कड़ी से कड़ी होनी चाहिए और हम एक बार जरूर जाएंगे पता करेंगे कि क्या कुछ हो रहा था नीरा रिसॉर्ट में और ऐसे कित है इनको पनफार है कोन अधिकारी पनफार है किस तरह से यह हो रहा है इसके बारे में भी चांच करनी को हो चाहिए नहीं तो यह बर्बाद हो जाएगा